नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम News Room. आपके साथ मैं हूं अर्शिता। आइए रुक करते हैं मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। द केरल स्टोरी फिल्म को मध्य प्रदेश में टैक्स फ्री कर दिया गया है। खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट करते हुए इस बात की जानकारी दी। द केरल स्टोरी केरल की महिलाओं के ग्रुप के बारे में बनी फिल्म है जो Islamic State of Iraq and Syria में शामिल हो जाता है। फिल्म 5 मई यानी शुक्रवार को रिलीज हो गई है। सीबीएफसी ने फिल्म की रिलीज से पहले इसमें 14 कट लगाने को भी कहे थे। 26 अप्रैल को इसका ट्रेलर रिलीज हुआ था। 2 मिनट 45 सेकंड के ट्रेलर में दिखाया गया है कि कैसे कॉलेज जाने वाली तीन लड़कियां एक आतंकी संगठन से जुड़ जाती हैं। मुख्यमंत्री ने कहा, द केरल स्टोरी लव जिहाद, धर्मांतरण और आतंकवाद के षड्यंत्र को उजागर करती है, उसके घिनौने चेहरे को भी सामने लाती है। क्षणिक भावुकता में जो बेटियां लव जिहाद के जाल में उलझ जाती हैं उनकी कैसे बर्बादी होती है, यह फिल्म बताती है। आतंकवाद के डिजाइन को भी यह फिल्म उजागर करती है। यह फिल्म पेरेंट्स, बच्चों, बेटियों सभी को देखनी चाहिए। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां चंबल के मुरैना के लेपा गांव में शुक्रवार को हुए हत्याकांड ने सबको दहला दिया है। यहां 10 साल पुराने विवाद के चलते एक ही परिवार के 6 लोगों की हत्या कर दी गई। परिजन ने शवों का अंतिम संस्कार करने से भी मना कर दिया है। उनकी मांग थी कि उन्हें लाइसेंसी बंदूक दी जाए, आरोपियों के घर तोड़े जाए, साथ ही पुलिस सुरक्षा भी मुहैया कराई जाए। काफी समझाइश के बाद भी परिजन अंतिम संस्कार के लिए राजी हुए। पुलिस ने हत्या के 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और फरार 7 आरोपियों पर दस-दस हजार रुपए का इनाम भी घोषित किया गया है। शवों को एम्बुलेंस में ही शमशान घाट ले जाया गया। अंतिम संस्कार के लिए यात्रा भी नहीं निकाली गई। परिवार को कुछ देर के लिए शवों को देखने की इजाजत मिली। हिंदू मान्यताओं के अनुसार घर पर जो अंतिम क्रियाएं होती हैं उसे भी नहीं किया गया। एसपी चौहान ने इस पर कहा है कि शस्त्र के लिए परिवार में जो भी पात्र होगा उसे शस्त्र मिल जाएंगे। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के संस्थापक सदस्य रहे कैलाश जोशी के बेटे पूर्व मंत्री दीपक जोशी शनिवार को कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। उन्होंने कहा, जनसंघ के चुनाव चिन्ह दीपक को बीजेपी ने अपनी विचारधारा के साथ कहीं ना कहीं विलोपित कर दिया है। आज मैं कांग्रेस के साथ हूं। बीजेपी के प्रदेश प्रभारी मुरलीधर राव से मुलाकात के सवाल पर भी उन्होंने कहा, मैंने कल शाम 5 से 7 बजे तक 2 घंटे और रास्ता देखा, लेकिन मुझे कोई निराकरण नहीं मिला। मेरी विरासत ईमानदारी की है और मैं उसी पर चलूंगा और निरंतर चलता रहूंगा। शिवराज जी भले छोटा भाई मानते हों, लेकिन वे मेरे लिए कभी भी बड़े भाई नहीं हैं। बहुत बदल गए हैं। उनको जिस प्रकार का काम करना चाहिए वह उस प्रकार का काम भी नहीं कर रहे हैं। जोशी ने कहा, आज मध्य प्रदेश भ्रष्टाचार का गढ़ बन चुका है। नेताओं की स्थिति यह है कि कार्यकर्ता उनसे मिल नहीं सकते हैं। आज पार्टी को एक हाईटेक पार्टी के साथ एक ऐसी पार्टी का लेवल दे दिया है जिसमें सामान्य कार्यकर्ता उन तक नहीं पहुंच सकते हैं। दीपक के साथ दतिया जिले से विधायक रहे राधेलाल बघेल ने भी आज पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath और नेता प्रतिपक्ष की मौजूदगी में कांग्रेस की सदस्यता ली। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां मध्य प्रदेश में दोनों ज्योतिर्लिंग मंदिर के आसपास धर्म संस्कृति को विकसित किया जा रहा है। उज्जैन में महाकाल लोक के साथ खंडवा के ओमकारेश्वर स्थित ओमकार पर्वत पर आध्यात्म लोक एकात्म धाम विस्तार ले रहा है। यहाँ ओमकार पर्वत को काटकर 28 एकड़ जमीन पर इसकी स्थापना की जा रही है। यहाँ आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची भव्य प्रतिमा भी होगी। इसके लिए 24 फीट का आधार स्तंभ तैयार होने को है। प्रदेश की सबसे ऊंची इस प्रतिमा का इसी साल सितंबर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अनावरण करेंगे। लगभग 2000 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाले बचे बाकी के हिस्से का काम दिसंबर 2024 तक पूरा होगा। मध्य प्रदेश सरकार ने ओमकारेश्वर में बन रहे एकात्म धाम प्रोजेक्ट को पहली बार अधिकृत तौर पर देश के सामने रखा। देश के जाने माने संत, विद्वान और ओपिनियन मेकर्स की मौजूदगी में शुक्रवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस प्रोजेक्ट के बारे में विस्तार से बताया। बात करेंगे मध्य प्रदेश के मौसम की, जहां मध्य प्रदेश के मौसम में बार-बार बदलाव का दौर जारी है। एमपी मौसम विभाग की माने तो शनिवार को कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। सात और आठ मई को बादल छाए रहेंगे। आठ मई तक प्रदेश में बादल छाने के साथ हल्की बारिश भी जारी रहने का अनुमान है। वहीं चालीस से पचास किलोमीटर, चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं। इधर पंद्रह मई तक लू चलने की भी संभावना है। वर्तमान में कोई मौजूद सिस्टम एक्टिव नहीं है। इसके चलते आठ मई के बाद भोपाल, इंदौर, gwalior, जबलपुर, उज्जैन समेत अन्य जिलों में भी तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। इसके अलावा भोपाल, जबलपुर, शहडोल, इंदौर, उज्जैन और नर्मदापुरम के जिलों के साथ-साथ गुना और gwalior में भी हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। यहाँ पर तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी भी चल सकती है। पंद्रह से बीस मई तक प्रदेश में हीट वेव और तेज गर्मी पड़ने की संभावना कम ही है, लेकिन मई के अंत में गर्मी का असर देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ताजा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए MP News के साथ।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।